Welcome friends, खुश आमदेद दोस्तों। आज हमारा वीडियो का टॉपिक है safety officers career in 2021-2022, यानी Safety Officer का कैरियर 2021-2022 में कैसा रहेगा। जो लोग सेफ्टी की फील्ड में आना चाहते हैं तो वो जानना चाहते हैं कि सेफ्टी की फील्ड का क्या स्कोप है, सैलरी कितनी मिलती है, कौन से सेफ्टी कोर्स हमें करने चाहिए और इसके लिए बेसिक क्वालिफ़िकेशन क्या होनी चाहिए और किन कंट्रीज़ में इसकी डिमांड है और जॉब्स इस फील्ड में मिल रही हैं कि नहीं। तो आज ये सारी बातें हम इस वीडियो में जानेंगे। पिछले कुछ सालों से इस फील्ड में काफ़ी ग्रोथ हो रही है और मज़ीद इसकी ग्रोथ होती रहेगी, क्योंकि इंडस्ट्रीज़ और हमारा माशरा नहीं चाहता कि एक्सीडेंट्स हों और जानो माल का नुकसान हो। सेफ्टी की जॉब्स के हवाले से सबसे आसानी से हम मिडिल ईस्ट और सऊदी अरब में एंटर हो सकते हैं और अच्छी जॉब्स हासिल कर सकते हैं। आजकल सऊदी अरब में Safety Officer की काफ़ी डिमांड है, जिसकी मेन वजह कोरोना वायरस के लॉकडाउन में जो लोग सऊदी अरब से अपने कंट्रीज़ छुट्टी के लिए गए थे तो वापस नहीं आ सके, और दूसरी वजह सऊदी अरब में काफ़ी नए प्रोजेक्ट स्टार्ट हो गए हैं, जिसकी वजह से आजकल सेफ्टी की जॉब्स की काफ़ी डिमांड है। और अगर आप Safety Officer की जॉब हासिल करना चाहते हैं तो इसके लिए आपकी बेसिक क्वालिफ़िकेशन ग्रेजुएट होनी चाहिए और उसके साथ आयुष या ओशा में से कोई एक कोर्स होना चाहिए। और बेहतर है कि आप किसी भी फील्ड में यानी इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सिविल में डिप्लोमा कर लें और उसके साथ आयुष या ओशा कर लें और दो या तीन साल का एक्सपीरियंस ले लें तो बहुत बेहतर होगा। और अगर आप निबोश कर लें तो सबसे बेहतर है। अगर आप सेफ्टी की फील्ड में अच्छा कैरियर बनाना चाहते हैं तो निबोश आपके लिए सबसे बेहतर होगा, वरना आप जॉब के साथ बाद में भी निबोश कर सकते हैं। और अगर आपको आपके कंट्री से सऊदी अरब और दुबई के लिए जॉब नहीं मिल रही है तो आप सऊदी अरब फ्री वीज़ा यानी आज़ाद वीज़ा, जो कि आप अपना वीज़ा ख़रीद कर सऊदी अरब आकर जॉब ढूंढ सकते हैं, और दुबई विज़िट वीज़े पर आकर दुबई में जॉब ढूंढ सकते हैं। और अगर सऊदी अरब की बात करें तो आप सऊदी अरब में आज़ाद वीज़े पे आकर चार से पाँच हज़ार रियाल माहाना की जॉब बआसानी हासिल कर सकते हैं।
और याद रखें दोस्तों, Saudi Arabia में आने के बाद आपका टेस्ट और इंटरव्यू कंपनी लेगी और इसके अलावा अगर आप किसी प्रोजेक्ट के लिए, क्लाइंट के लिए आपको इंटरव्यू देना पड़ेगा और उसके लिए आपको आपकी सेफ्टी की रूल्स एंड रेगुलेशन की मुकम्मल तैयारी होनी चाहिए और आपको ताकि आप जो है क्लाइंट का इंटरव्यू पास कर सकें और उसका टेस्ट भी पास कर सकें, जिसके लिए आपको अच्छी नॉलेज होनी चाहिए सेफ्टी के बारे में, सेफ्टी के रूल्स एंड रेगुलेशन के बारे में, सेफ्टी के स्टैंडर्ड्स के बारे में आप अच्छी तरह से तैयारी करके जाएं ताकि आप क्लाइंट का टेस्ट और इंटरव्यू बआसानी पास कर सकें। और क्लाइंट का टेस्ट और इंटरव्यू पास करने के बाद ही क्लाइंट आपको किसी भी प्रोजेक्ट साइट पर काम करने के लिए अलाउ करेगा। के अलावा दोस्तों, अगर आप कुछ मज़ीद मालूमात चाहते हैं और आपके जहन में कोई सवालात हैं तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं।